इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। सेफ़हुरन S1.5 GM injection एक मिश्रित दवा है। ये अनेक प्रकार के bacterial infection के इलाज के लिए दिया जाता है। ये सूक्ष्म जीवों को बढ़ने से रोकने के लिए सूक्ष्म जीवों के खिलाफ लड़ता है और संक्रमन को अधिक फैलने से रोकता है। सेफ़हुरन S1.5 GM injection को केवल प्रशिक्षित चिकित्सा कर्मी की देखरेक में ही दिया जाना चाहिए। इस दवा को लेने के लिए कोई निर्धारित अपॉइंट्मेंट न भूलें। अगर आप बहतर महसूस कर रहे हैं, तो भी इलाज का कोज पूरा किया जाना चाहिए। इलाज को अचानक से बंद करना दवा की क्षमता पर असर डाल सकता है। अगर इन में से कोई भी साइड इफेक्ट बढ़ जाते हैं, तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर से परामर्ष करना चाहिए। अगर आपको किसी अलजिक रियेक्शन, यानि की चिकते, खुजली, सूजन, सांस फूलना, आदिक का अनुभव होता है, तो आपको तुरंत चिकित सकिय मदद लेनी चाहिए। इस दवा को लेने से पहले, अगर आप किसी भी स्वास्थ समस्या के लिए कोई दवा ले रहे हैं, तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्ष करना चाहिए। शराब पीने से बचें क्योंकि इस दवा से अत्यधिक बेहोशी हो सकती है। आमतोर पर यह आपकी गाड़ी चलाने की क्षमता को प्रभावित नहीं करता है। लेकिन यदि आपको नींद आ रही है या चक्कर आ रही हैं तो आपको ड्राइव नहीं करना चाहिए। ठीक होने विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें। और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। झाल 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 झाल